Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं पीहू और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं एक अमेजिंग सा हेयर पैक जो आपके हेयर को स्ट्रेट कर देगा। वीक में टू टाइम आपको इसका यूज़ करना है फ्रेंड। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेयर पैक बनाने के लिए मैंने लिया है दही। दही आप लेंगे गाढ़ी वाली फ्रेंड, अगर आप ज़्यादा पानी वाली दही लेंगे तो ये आपके हेयर से चूने लगेगा। हेयर के हिसाब से दही लेंगे फ्रेंड। इसके साथ मैंने लिया है एक अंडा। अंडे में विटामिन्स होता है जो हमारे हेयर को सिल्की शाइनी स्मूथ बनाता है फ्रेंड। तो अंडे को मैं इसमें ऐड कर लूँगी। आप चाहे तो अंडे का सिर्फ सफ़ेद वाला पार्ट ही यूज़ कर सकते हैं, बट मैं कंप्लीट अंडे का इस्तेमाल कर रही हूँ इस हेयर पैक में। अंडे को दही में मिलाकर अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे अपने हेयर पर एक घंटे के लिए अप्लाई करना है फ्रेंड। वीक में टू टाइम आपको इस रेमेडी का इस्तेमाल करना है। इस रेमेडी के वीक में टू टाइम इस्तेमाल करने से आपके हेयर सिल्की, शाइनी और नेचुरल स्ट्रेट हो जाएगा फ्रेंड। इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करेंगे फ्रेंड। अब चलिए मैं बताती हूँ कि इसे आपको अपने हेयर पे कैसे लगाना है। इस हेयर पैक को अपने हेयर में अप्लाई करने से पहले आपका हेयर क्लीन होना चाहिए। एक दिन पहले आप शैम्पू कर लें और नेक्स्ट डे इस हेयर पैक को अप्लाई करेंगे। हेयर पैक अप्लाई करने से पहले हेयर को अच्छे से कोम कर ले ताकि किसी भी तरह का टैंगल आपके हेयर पे ना हो फ्रेंड। मैं अपने हेयर को अच्छे से कोम कर ले रही हूँ। अब इस हेयर पैक को अपने बालों पे अप्लाई करेंगे फ्रेंड। अब मैं बताती हूँ अंडे और दही का यूज़ मैंने क्यों किया है इस हेयर पैक में। सबसे पहले अंडा बालों के लिए एक अच्छा conditioner होता है। ये बालों को सिल्की, स्मूथ और शाइनी बनाता है। अंडे में बायोटीन और प्रोटीन होता है जो बालों को रिपेयर करता है, बालों को झड़ने से रोकता है, बालों को ग्रो करने में भी हेल्पफुल होता है। दही जो है फ्रेंड वो नेचुरल conditioner का काम करती है हमारे हेयर पे। और जिनके हेयर बहुत ही फ्रीजी होते हैं, जिनके हेयर बहुत टैंगल होते हैं और जिनके हेयर स्ट्रेट नेचुरल नहीं होते हैं, वो दही का इस्तेमाल करेंगे तो उनका damagedhair बहुत हद तक रिपेयर हो जाएगा। इस रेमेडी को वीक में टू टाइम अप्लाई करना है। 1 आवर के लिए इसे अपने हेयर पे लगाकर छोड़ देना है। उसके बाद आप अपने हेयर को शैम्पू की हेल्प से क्लीन करेंगे फ्रेंड। सबसे पहले अपने हेयर को पानी से क्लीन करने के बाद अपना रेगुलर शैम्पू का इस्तेमाल करना है।
Shampoo के बाद हमें conditioner का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है। अब मैंने इस हेयर पैक को अपने हेयर पे लगा लिया है फ्रेंड।
Egg और दही का जो पैक था मैंने अपने हेयर पे अच्छे से अप्लाई कर लिया, पूरे हेयर पे अच्छे से अप्लाई करना है और एक घंटे के लिए इसे अपने हेयर पे ऐसे ही रहने दें। उसके बाद अपने हेयर को शैम्पू से वॉश करना है फ्रेंड। शैम्पू यूज़ करना है हमें, पर conditioner और serum का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है। तो एक घंटे के बाद मैं अपने हेयर को वॉश करके आपको दिखाऊंगी रिज़ल्ट कैसा आता है। और यकीन मानिए इस पैक का रिज़ल्ट बहुत अमेजिंग।